तो लक्षण परीक्षण आदि जो है किसी भी शास्त्र के जो है बहुत आवश्यक अंग माने गए हैं, खासतौर से उन प्रकरण ग्रंथों के जहाँ पर शास्त्र विषयक प्रवेश की बात की गई हो। आगे कह रहे हैं तत्रापि प्रथमम उद्दिष्टस्य, ठीक है, तत्रापि का मतलब उन सोलह पदार्थों में से जो सोलह पदार्थों का वर्णन किया गया, इनमें से जो पहला जो तत्व है वो क्या है, प्रमाण है। तो उन सोलह पदार्थों में से पहला जो प्रमाण है प्रथमम उद्दिष्टस्य, पहला जिसको बताया गया उस प्रमाण का जो है अब लक्षण यहाँ पर किया जाएगा, क्योंकि उद्देश्य तो उसका वहाँ पर हो गया सूत्र में ही, अब प्रमाण किया जाएगा, प्रमाण के बाद उसकी परीक्षा की जाएगी। तो कह रहे हैं उसका लक्षण ये है प्रमाकरणम प्रमाणम, ठीक है। प्रमा माने होता है ज्ञान और करण माने होता है साधन, ठीक है, ज्ञान का साधन प्रमाकरण। तो प्रमाकरण मतलब ज्ञान का साधन क्या है, प्रमाणम, प्रमाण। प्रमाण का लक्षण यहाँ पर उन्होंने दे दिया कि उन सोलह पदार्थों में पहला पदार्थ था प्रमाण, पहला तत्व था प्रमाण, और उसका उद्देश्य वहाँ पर कर दिया। अब लक्षण करना है तो लक्षण हम बता रहे हैं प्रमाकरणम प्रमाणम, कि प्रमा का जो करण होगा वही प्रमाण कहलाया जाएगा, ठीक है। प्रमा माने ज्ञान, करण माने साधन, मतलब ज्ञान का साधन जो है वही प्रमाण कहलाया जाएगा। अब यह जो ननु पद है इसका मतलब है कि कोई ना कोई शंका उपस्थापित की जा रही है, कोई कोई शंका की जा रही है पूर्व पक्षी के द्वारा। तो यहाँ पर एक शंका यहाँ पर दे रहे हैं, कहते हैं कि प्रमाया करणम चेत प्रमाणम, कि चलो हमने मान लिया प्रमाण जो है वो प्रमा का करण है, आपने बोला कि प्रमाकरणम प्रमाणम, हमने मान लिया प्रमाण जो है वो प्रमा का करण है, ठीक है। वह यदि ऐसा है तो तस्य फलम वक्तव्यम, उसका फल हमें बताइए। क्यों? करणस्य फलव फलवत्व नियमात, क्योंकि करण जो होता है, साधन जो होता है वह फलवान होता है, ऐसा नियम होने की वजह से, ठीक है। मतलब उसके कहने का मतलब ये है कि लोक में हम देखते हैं, संसार में हम देखते हैं कि करण या साधन उसे कहते हैं जिसका प्रयोग करने के बाद तुरंत जो है हमें जो है फल की प्राप्ति हो जाती है, साध्य की प्राप्ति हो जाती है, साध्य की सिद्धि हो जाती है, ठीक है। साध्य की सिद्धि के लिए ही उस साधन का या उस करण का प्रयोग किया जाता है। जैसे हमने कुल्हाड़ी से लकड़ी काटी तो लकड़ी जो है वो, जो कुल्हाड़ी है वो हो गया करण या साधन, और उसका प्रयोग करने के बाद लकड़ी का कटना हो गया फल। तो उसी प्रकार जब आपने प्रमाकरणम प्रमाणम यह लक्षण दिया तो प्रमाकरणम जो है वह हो गया लक्ष्य और प्रमाणम हो गया उसका साधन, ठीक है। तो यदि प्रमाण साधन है तो उस साधन का फल क्या है? यदि आपने प्रमाण का प्रयोग किया, जैसे हमने वहाँ पर लकड़ी का जैसे हमने वहाँ पर कुल्हाड़ी का प्रयोग किया और लकड़ी का कटना रूप हमें फल मिला, उसी प्रकार यहाँ पर प्रमाण का यदि हमने प्रयोग किया तो हमें फल क्या मिला, उस फल को बताइए। तो कह रहे हैं सत्यम, ठीक है, आपने सही सवाल पूछा। केशव मिश्र कहते हैं आपने सही सवाल पूछा। इसका फल क्या है? प्रमेव फलम, प्रमा ही इसका फल है या फिर साध्य है।
ठीक है, हमारा साध्य था लकड़ी काटना, हमने कुल्हाड़ी का प्रयोग किया और फल मिल गया हमें, हमें साध्य मिल गया, लकड़ी कट गई। उसी प्रकार हमें प्रमा को जानना था, ज्ञान को जानना था, तो हमने प्रमाण का प्रयोग किया और हमें प्रमा मिल गई, प्रमा माने ज्ञान मिल गया। तो ज्ञान ही इसका फल है, वह प्रमा ही इसका फल है या साध्य है। ठीक है, जैसे जिस प्रकार से छिदाकरणस्य परशोश्छिदैव फलम, जिस प्रकार लकड़ी को काटने का करण माने साधन जो परशु है उसका प्रयोग करने के बाद छिदैव फलम, लकड़ी का कटना ही फल रूप में देखा जाता है। उसी प्रकार से प्रमा का प्रयोग करने के बाद जो प्रमा हमें मिलेगी, जो ज्ञान हमें मिलेगा, तत्वज्ञान जो हमें मिलेगा, वही क्या है असल में इसका फल है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब प्रमा क्या है उसके विषय में जो है बताया जा रहा है। प्रिंट थोड़ा साफ नहीं है क्योंकि मिला ही नहीं कहीं, तो किताब से जो है पीडीएफ बना के यहाँ पर दिया गया है, इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। आगे कह रहे हैं कि प्रमा किसे कहते हैं फिर, का पुनः प्रमा यस्याः करणम प्रमाणम, वह प्रमा क्या चीज है जिसका करण प्रमाण है। जो आपने बोला प्रमा करणम प्रमाणम, आपने तो बता दिया प्रमा का करण प्रमाण है। ठीक है, प्रमा का साधन जो है वो प्रमाण है, प्रमा माने ज्ञान, लेकिन वो प्रमा क्या है असल में उस प्रमा के बारे में हमें बताइए। आगे कहते हैं उच्यते यथार्थानुभव प्रमा यथार्थ इति अयथार्थानां संशय विपर्यय तर्क ज्ञानानां निरासः अनुभव इति स्मृतिर्निरासः ज्ञात विषयं ज्ञानं स्मृतिः अनुभवो नाम स्मृतिर्व्यतिरिक्तं ज्ञानम। अब पहले इसके सामान्य अर्थ को समझते हैं। कह रहे हैं कि उच्यते कहा गया है यथार्थानुभव प्रमा, कि प्रमा अर्थात यथार्थ अनुभव, यथार्थ अनुभव को ही प्रमा कहते हैं। और जब इस लक्षण में जो इन्होंने यथार्थ पद कहा तो इसका मतलब यथार्थ है, इससे इति अयथार्थानाम निराशः, अयथार्थ जो था अनुभव था उसका इन्होंने निराश कर दिया, उसका निराकरण कर दिया। मतलब यथार्थ अनुभव ही प्रमा कहलाएगा, अयथार्थ नहीं। अयथार्थ कहते हैं संशय ज्ञान को, विपर्यय ज्ञान को और तर्क ज्ञान को, तो उनका निराश निरा, निराश कर दिया, निराकरण कर दिया। और अनुभव जो इन्होंने पद कहा इससे इन्होंने स्मृति का निराश कर दिया कि स्मृति ज्ञान जो है वह प्रमा नहीं कहलाया जाएगा, अनुभव ज्ञान ही प्रमा कहलाएगा। ठीक है, स्मृति किसे कहते हैं? ज्ञात विषयम ज्ञानम स्मृति ही, मतलब जिसका जिसका विषय जो है पहले से ही ज्ञात होता है उसे स्मृति कहते हैं। और अनुभव किसे कहते हैं? अनुभवो नाम स्मृतिर्व्यतिरिक्तम ज्ञानम, और स्मृति से भिन्न जो ज्ञान होता है वह अनुभव कहलाया जाता है। तो यह तो उसका सामान्य अर्थ हुआ। अब एक एक चीज़ को समझते हैं यहाँ पर। ठीक है, ज्ञान जो है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है अनुभव ज्ञान, एक है स्मृति ज्ञान।
ठीक है, अनुभव ज्ञान और स्मृति ज्ञान। जिस ज्ञान का विषय पहले से ही ज्ञात रहता है उसे स्मृति ज्ञान कहते हैं, और इस स्मृति ज्ञान का जो आधार होता है वह वह अनुभव हुआ करता है। जैसे हमने किसी वस्तु को देखा या छुआ तो यह उसका अनुभव कहलाता है। इस अनुभव का संस्कार जब हमारी आत्मा में रहता है और बुद्धि में रहता है और फिर संस्कार के उद्बुद्ध हो जाने से, संस्कार के वापस जाग जाने से उसी परिस्थिति जब दोबारा होगी तो संस्कार वह पुराना जागृत होगा और वापस उस वस्तु की स्मृति हो जाया करती है। ठीक है, इसीलिए स्मृति का लक्षण दिया गया ज्ञात विषयम ज्ञानम स्मृति, मतलब पहले से ही जाना गया पदार्थ जिस ज्ञान का विषय होता है वह स्मृति ज्ञान है, और स्मृति से भिन्न ज्ञान जो है वह अनुभव है। अब ये अनुभव जो है ये भी दो प्रकार का होता है, एक है यथार्थ अनुभव, एक है अयथार्थ अनुभव। मतलब जो वस्तु या जो पदार्थ या जो अर्थ जैसा होता है यदि उसका अनुभव भी उसी रूप में होता है तो वह अनुभव यथार्थ अनुभव कहलाता है। ठीक है, और इसीलिए यथार्थ अनुभव का लक्षण उन्होंने किया यथार्थो अर्थाभिसंवादी, मतलब अर्थ के अनुरूप ज्ञान ही यथार्थ है, और यथार्थ से भिन्न अनुभव जो होगा वह अयथार्थ कहलाएगा। मतलब जो अर्थ जैसा है उसका अनुभव यदि उसी रूप में नहीं होता है तो वह अनुभव अयथार्थ अनुभव कहलाएगा। ठीक है, तो इसीलिए और उसका लक्षण दिया है अयथार्थ है तो अर्थ व्यभिचारी, मतलब अयथार्थ अनुभव तो वो है जो अर्थ के अनुरूप नहीं हुआ करता। अब ये जो अनु अयथार्थ अनुभव है ये भी तीन प्रकार का कहा गया है, एक संशय, विपर्यय और तर्क। संशय क्या होता है? किसी एक पदार्थ में परस्पर विरुद्ध जो अनेक धर्मों का ज्ञान होता है वह संशय कहलाता है। जैसे सुबह सुबह हम उठे और बाहर धुंध छाई हुई थी और हम बाहर गए तो दूर एक खंबा दिखा आदमी की हाइट का, तो हमने उसको देखकर सोचा कि यह आदमी है या यह यह खंबा है। तो इस प्रकार का जब ज्ञान हुआ तो इसे संशय ज्ञान कहेंगे, और संशय ज्ञान अयथार्थ अनुभव होता है। ठीक है, क्योंकि यदि यह यथार्थ अनुभव होता तो वस्तु तो वह हमें पता लगता है कि वह खंबा ही है या वह पुरुष ही है, लेकिन हमें संशय हो रहा है तो इसका मतलब यह अयथार्थ अनुभव है। दूसरा अनुभव जो है वो है विपर्य। विपर्य का मतलब है विपरीत ज्ञान। ठीक है, विपरीत ज्ञान का मतलब जैसे हम मृग तृष्णा होती है, जैसे रेगिस्तान में दूर से चमकती हुई रेत को हम सरोवर समझ लेते हैं, या समुद्र में सीपी को हम चांदी समझ लेते हैं, तो यह हो गया विपर्य ज्ञान, और यह भी जो है अयथार्थ अनुभव है। तीसरा जो है तर्क है। तर्क मतलब होता है कि जैसे दो पदार्थों में से एक के रहने पर दूसरे का होना निश्चित होता है और एक के नहीं होने पर दूसरे को भी हम निश्चय नहीं कर सकते, दूसरे का भी हमें अभाव मानना पड़ता है। जैसे हमने कहा कि जहाँ जहाँ धुआं होता है वहाँ वहाँ आग होती है। अब किसी पर्वत में धुएं को दिखाकर हमने कहा कि वहाँ पर आग है, ठीक है, उसने इसको नहीं माना और उसने कहा कि वहाँ पर अग्नि नहीं है, ठीक है, तो हमने तर्क दिया कि जहाँ आग नहीं होती है, यदि वहाँ पर आग नहीं होती तो धुआं भी नहीं होता।
ठीक है, तो यह तर्क जो है इसको यथार्थ अनुभव नहीं माना गया है, इसको अयथार्थ अनुभव माना गया है। ठीक है, इसको अयथार्थ अनुभव इसलिए माना गया है क्योंकि यह पदार्थ स्वरूप के अनुरूप निश्चयात्मक अनुभव नहीं है। यहाँ पर भी हम जो है तर्क कर रहे हैं, पर्वत में अग्नि है, इस प्रकार का निश्चयात्मक ज्ञान नहीं हो रहा है। तर्कों को प्रमाणों का सहायक माना जा सकता है, लेकिन उसको यथार्थ ज्ञान नहीं माना जा सकता। ठीक है, इसलिए वह ज्ञान भी जो है वह भी अयथार्थ अनुभव है, और अयथार्थ अनुभव कभी भी प्रमा नहीं बन सकता। इसलिए प्रमा अगर बनेगा कोई चीज़ तो वह यथार्थ अनुभव ही बनेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से स्पष्ट होता है कि प्रमा के लक्षण में यदि हम यथार्थ पद नहीं रखते तो खाली अनुभव पद रखते तो अयथार्थ अनुभव ये संशय विपर्य भी प्रमा का लक्षण बन जाते और लक्षण में अतिव्याप्ति दोष हो जाता। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है इस के लक्षणों को बताया गया। आगे चलते हैं। अब आगे कहते हैं कि फिर आपने कहा प्रमा करणम प्रमाणम, प्रमा के बारे में तो बता दिया, अब ये करण क्या है, करण के बारे में बताइए। तो करण माने होता है वैसे साधन, और व्याकरण में इसकी परिभाषा दी गई है साधक तमम करणम, कि क्रिया की सिद्धि में जो सबसे ज़्यादा सहायक हो उसे करण कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर उसके न्याय शास्त्र के अनुसार भी वही करण है। किम पुनः करणम, करण किसे कहते हैं, तो साधक तमम करणम, अतिशयितम साधकम साधक तमम, सिर्फ साधक नहीं हो, अतिशयितम साधकम, ठीक है, प्रकृष्ट रूप से साधक हो, उसके बिना काम हो ही ना। ठीक है, जैसे कि लकड़ी को काटने में लकड़हारा या लकड़ी काटने वाला भी तो साधन है, लेकिन यदि कुल्हाड़ी नहीं होगी तो सौ सौ लकड़हारे मिलकर भी जो है लकड़ी को नहीं काट पाएंगे, क्योंकि मुख्य साधन जो है वो तो है ही नहीं। इसलिए कह रहे हैं कि अतिशयित साधक को ही साधकतम कहा गया है। साधक में तम प्रत्यय है यहाँ पर। ठीक है, इसीलिए जो प्रकृष्टम कारणम साधकम साधकतमम प्रकृष्टम कारणम इत्यर्थ है, मतलब जो साधकतम होगा, अतिशयित साधक होगा, वही जो है किसी कार्य का प्रकृष्ट कारण या फिर करण जो है वह कहलाएगा, यह अर्थ है, इति अर्थ है। अब यहाँ पर पूर्व पक्षी आया और उसने फिर से एक मत उपस्थापित किया, कारण के बारे में यहाँ पर बता रहे हैं, और वो कह रहा है कि यदि साधकम कारणम, ठीक है, मतलब यदि साधक और कारण जो हैं, साधकम कारणम इति, साधक शब्द और कारण शब्द यदि पर्याय हैं, पर्याय तदेव न ज्ञायते, तो तो मुझे यह पता नहीं लग रहा है, यह ज्ञान नहीं हो रहा है कि यह कारण क्या है, किन तत्कारणम इति। ठीक है, साधक और कारण तो समानार्थक हैं, किंतु यही ज्ञात नहीं है कि कारण क्या है। तो इसका समाधान बता रहे हैं, उच्यते यस्य कार्यात, अब इसको ध्यान से देखना आप, पूर्व भावो नियतो अनन्यथा सिद्धश्च तत्कारणम। कारण की परिभाषा इन्होंने दे दी कि यस्य कार्यात पूर्व भावो, जो कार्य जिसका कार्य से पूर्व भाव हो, नियत हो और अनन्यथा सिद्ध हो, उसे कारण कहेंगे।
यथा तंतु वेमादिकम पटस्य कारणम, जैसे कि तंतु और वेमा आदि जो है, वेमा माने जो वस्त्र बनाने का जो उपकरण है, जो मशीन है, वह जो है तंतु माने धागा, तो वस्त्र बनने का उपकरण और व, व, जो धागा है यह जो है पट के कारण होते हैं, कपड़ा कपड़े के कारण होते हैं। ठीक है, न्यायशास्त्र में दर्शन के कुछ सिद्धांत हैं, कार्य कारणवाद उनमें से एक है। कार्य माने जो होता है यज्जन्यम तत्कार्यम, जो भी चीज़ें पैदा होंगी वह कार्य कहलाएंगी। अब जो भी चीज़ें पैदा होंगी तो वो किसी चीज़ से तो पैदा होंगी, तो जिस चीज़ से वो पैदा होंगी वह कारण कहलाया जाएगा। तो कपड़ा जो है एक कार्य है, कपड़ा किस चीज़ से पैदा हुआ? तंतु से पैदा हुआ, धागे से पैदा हुआ, तो धागा हो गया कारण, और धागे धागे को भी हमने मशीन में डाला तो मशीन भी कारण हो गई, तो ये हो गए कारण, और जो चीज़ पैदा हुई कपड़ा वो हो गया कार्य। ठीक है, तो उसी को कह रहे हैं कि जो कार्य से मतलब कपड़े से पूर्व भाव हो जिसका, और नियत हो और अनन्यथा सिद्ध हो, उसे कहेंगे कारण। जैसे कि तंतु वेमादिकम, तंतु और कपड़ा बनाने की मशीन वेमा आदि जो है पटस्य कारणम, कपड़े का कारण है। अब ये नियत क्या है, पूर्व भाव क्या है, अनन्यथा सिद्ध क्या है, इसको अच्छी प्रकार से समझने की आवश्यकता है यहाँ पर। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये पूर्व भाव क्या है। ठीक है, कह रहे हैं यस्य कार्यात पूर्व भावो। अब कारण का लक्षण है यस्य कार्यात पूर्व भावो नियत है अनन्यथा सिद्ध है च। यदि हम ऐसा न कहकर सिर्फ इतना कहते यस्य कार्यात पूर्व भावो तत्कारणम, नियतो अनन्यथा सिद्ध कहने की क्या आवश्यकता थी, क्योंकि सूत्र तो उसे कहते हैं, नियम तो लक्षण तो उसे कहते हैं जिसमें कम से कम शब्दों में जो है लक्षण को कह दिया जाए। नियतो अनन्यथा सिद्ध कहने की क्या आवश्यकता थी। ठीक है, तो कह रहे हैं अब पूर्व भाव का मतलब क्या होता है। देखिए, जब भी कोई चीज़ उत्पन्न होती है तो सीधी स्वाभाविक बात है कि जो चीज़ उत्पन्न होगी वह बाद में होगी, और उत्पन्न करने वाला जो होगा वो वह पहले होगा। ठीक है, जैसे यदि कपड़ा हम बना रहे हैं तो कपड़े से पहले धागे तो होने ही चाहिए, ठीक है, और धागों के साथ साथ मशीन भी होनी चाहिए, तुरी वेमा आदि। ठीक है, तो क्योंकि पट से प, कपड़े को पट कहा गया है, पट से पूर्व ही विद्यमान रहा करते हैं तंतु माने धागे और तुरी वेम आदि मशीनें, इसलिए तंतु धाग तंतु और तुरी वेम आदि क्या हो गए, पूर्वभावी हो गए, और कपड़ा क्या हो गया, पश्चातभावी हो गया, मतलब बाद में होने वाला। ठीक है, इसका मतलब कारण वह होगा जो पहले होगा और कार्य जो होगा वह बाद में उत्पन्न होगा। ठीक है, कारण की सत्ता कार्य से पहले बनी रहेगी। ठीक है, इसका मतलब यह है। तो यह तो इतना तो फिट बैठ गया, इतना तो समझ में आ गया कि कार्यात पूर्व भाव, जिसकी सत्ता कार्य से पहले हो, पूर्व भाव, भाव माने होना, पूर्व माने कार्य से पहले, तो जो कार्य से पहले विद्यमान हो उसे कारण कह सकते हैं। इतना तो आया समझ। यस्य कार्यात पूर्व भाव मतलब कार्य से पहले जिसकी सत्ता हो, जिसका भाव हो, जो विद्यमान हो। लेकिन नियतः और अनन्यथा सिद्ध शब्द क्यों आए?
ठीक है, उसी के लिए यहाँ पर बता रहे हैं कि यद्यपि कार्य से पहले चीज़ें होना तो निश्चित है, लेकिन यदि हम यस्य कार्यात् पूर्व भावः, ठीक है, इतना ही यदि हम कार्य का जो है लक्षण का लक्षण करेंगे, यस्य कार्यात् पूर्व भाव है तत्कारण में यदि हम इतना ही कहेंगे तो इस लक्षण में अतिव्याप्ति दोष हो जाएगा और किसी भी प्रकार का दोष जो है लक्षण में नहीं होना चाहिए। और उसी दोष का, दोष के निवारण के लिए जो है यहाँ पर दो विशेषण और रखे गए, नियत है और अनन्यथा सिद्धश्च। अब यह अतिव्याप्ति दोष कैसे आएगा इसको जानते हैं। ठीक है, यहाँ पर कहा गया है कि यद्यपि पटोत्पत्तौ दैवाद आगतस्य रासभादेः पूर्वभावो विद्यते। यद्यपि माने यद्यपि पटोत्पत्तौ, जब पट की उत्पत्ति होगी, जब कपड़ा बनाएंगे तो मान लीजिए जिस दुकान में हम कपड़ा बना रहे हैं उसके बाहर एक घूमता हुआ एक गधा आया, एक गर्दभ आया, रासभ माने गधा आया और वो दुकान के बाहर आकर बैठ गया। दैवात माने संयोग बस आ गया कहीं से, वो दैवात आगतस्य रासभादेः, तो कहीं से कपड़ा बनाते हुए कहीं से कोई जो है गधा आके दुकान के बाहर आके बैठ गया, तो कपड़ा बनाने से पहले वहाँ पे गधा भी मौजूद था, गधे का भी तो पूर्व भाव हो गया। पूर्व भाव का मतलब पहले से चीज़ विद्यमान है। तो यद्यपि कपड़ा बनाने से पहले वहाँ पर गधा भी विद्यमान है, उसका भी पूर्व भाव है, तो क्या उसको भी हम कारण मान लें? नहीं, उसको हम कारण नहीं मानेंगे। इसीलिए यहाँ पर शब्द आया नियतः। गधा वहाँ पर पूर्व भाव में विद्यमान तो है लेकिन वह नियत नहीं है। नियत का मतलब है नियम पूर्वक रहना, नियम पूर्वक होने वाला, अवश्यम भावी। मतलब यदि नियम पूर्वक नहीं रखा जाएगा तो कार्य की उत्पत्ति नहीं होगी। यदि हम यस्य कार्यात् पूर्व भाव इतना ही लक्षण रखेंगे तो कार्य की उत्पत्ति से पहले अकस्मात कोई चीज़ें आ जाएंगी तो वह भी कारण बन जाएंगी, तो अतिव्याप्ति दोष हो जाएगा, वो तो उनमें भी व्याप्त हो गई। ठीक है, अब गधा जो है उसका पूर्व भाव तो है लेकिन वह नियत नहीं है। जरूरी नहीं है कि हम कहीं भी कपड़ा बनाएंगे और वहाँ पे हमको गधे को रखना जरूरी है। ठीक है, वो तो कहीं से ऐसी अचानक आ गया तो उसको हम कारण नहीं मानेंगे। तो क्या शब्द वहाँ पर उन्होंने प्रयोग किया? नियतः, यस्य कार्यात् पूर्व भावो नियतः बोला कि नियम पूर्वक रहे। ठीक है, वहाँ पर उसका होना अवश्य है, वह नियम पूर्वक रहे, नियत पूर्व भावी हो। ठीक है, वही जो है कार्य का कारण माना जाएगा। तो दो चीज़ें स्पष्ट हो गई, नियम पूर्वक तंतु रहते हैं, तुरी बेमा आदि रहते हैं। ठीक है, तो यस्य का नियम पूर्वक का मतलब जिसके न रहने से कार्य की उत्पत्ति नहीं होगी। अगर वह नियम पूर्वक न रहे, मतलब निश्चित रूप से, अवश्य रूप से, यदि अनिवार्य रूप से यदि वो कार्य के उत्पन्न होने से पहले वहाँ पर न रहे तो कार्य की उत्पत्ति हो ही ना। ठीक है, तो इसलिए उन्होंने शब्द लगाया यहाँ पर यस्य कार्यात् पूर्व भाव है और नियत है। अब यस्य कार्यात् पूर्व भाव नियतो तत्कारणम कहते थे, अन्यथा शब्द शब्द नहीं लगाते तो क्या होता? तो ऐसा कह रहे हैं। अब देखो दो चीज़ें होती हैं, एक है तंतु और एक है तंतु रूप, ठीक है, तंतु का रूप। तंतु जो है वो द्रव्य है और तंतु का रूप जो है, रूप कभी भी द्रव्य नहीं होता, रूप जो होता है गुण होता है और गुण हमेशा द्रव्य के आश्रित रहता है, ठीक है। द्रव्य मतलब जो भी चीज़ें स्थूल रूप में विद्यमान है। अब कोई वस्तु यदि स्थूल रूप में विद्यमान है तो उसी के अंदर तो गुण होंगे, काला है, पीला है, या बड़ा है, मोटा है, छोटा है, तो ठीक है, उसी में तो विद्यमान रहेंगी। अब कपड़ा है तो कपड़े के अंदर गुण रहेगा, लेकिन यदि हम यहाँ पर सिर्फ इतना कहते हैं कि यस्य कार्यात् पूर्व भावो नियत है, तो तंतु रूप जो है, ठीक है, आगे कह रहे हैं कि तंतु रूपस्य तु नियतः पूर्व भावो अस्ति एव, कि कपड़े की उत्पत्ति से पहले तंतु रूप भी रहता है जो नियत रूप में भी है और पूर्व भाव में भी है, तो क्या इसको कारण मान लें? ठीक है, तंतु का जो रूप है उसमें नीलत्व, कृष्णत्व, इस तरह का जो भी है ना, तो ऐसा जो उसका रूप है वह भी तो उससे पहले विद्यमान रहता है, तो क्या उसको कारण मान लें? क्योंकि वह तो नियम पूर्वक भी रहता है, आपने कहा वो भी निश्चित रूप से रहता है, क्योंकि तंतु होगा तो तंतु रूप तो होगा ही होगा, ऐसा तो है नहीं कि हम गुण को अलग कर सकते हैं, एक गुण को अलग करेंगे तो दूसरा गुण उसमें निश्चित रूप से रहेगा, और पूर्व भाव भी उसका है ही, पहले भी वह विद्यमान है ही, तो क्या इसको हम कारण मान लें उसका? उन्होंने कहा नहीं। क्यों? क्योंकि यह जो तंतु का रूप है यह तो अन्यथा सिद्ध है, ठीक है, किंतु अन्यथा सिद्ध पटरूप जननो उपक्षीणत्वात्। यह तंतु रूप जो है यह पटरूप की उत्पत्ति का कारण तो बन सकता है, लेकिन पट की उत्पत्ति का कारण यह नहीं बन सकता, क्योंकि यह पट के प्रति क्या हो गया, अन्यथा सिद्ध हो गया, और हमें क्या चाहिए, अनन्यथा सिद्ध, ठीक है, अनन्यथा सिद्ध होना चाहिए, अन्यथा सिद्ध नहीं होना चाहिए। अब अन्यथा सिद्ध क्या होता है, देखिए, जब कोई का, किसी कारण में कार्य के उत्पादन की शक्ति होती है, ठीक है, और जब वह शक्ति किसी एक कार्य के प्रति उपयुक्त हो जाती है तो वह कारण किसी दूसरे कार्य के प्रति अन्यथा सिद्ध हो जाता है, ठीक है। एक कारण से किसी कार्य की उत्पत्ति हो गई तो वह कारण जो है वो दूसरे कार्य के लिए अन्यथा सिद्ध हो गया, ठीक है। तो ऐसा कारण हम, तो कारण वही कहलाया जाएगा जो अनन्यथा सिद्ध हो, जो किसी और के लिए उपयुक्त न हुआ हो, जो किसी और के लिए प्रयोग पहले न हुआ हो, ठीक है। तो वही यहाँ पर कह रहे हैं कि तंतुरूप जो है, तंतुरूप जो है वह तो पटरूप के लिए पहले से ही अनन्यथा सिद्ध हो गया, क्योंकि पटरूप का जो कारण बनेगा वह तंतुरूप बनेगा। यदि तंतुरूप ही नहीं होगा तो पटरूप भी नहीं होगा, तो तंतुरूप जो है वो पटरूप के प्रति कारण बन गया, तो यह पट के लिए क्या हो गया, अनन्यथा सिद्ध, अन्यथा सिद्ध हो गया, ठीक है। लेकिन पटरूप के प्रति यह अनन्यथा सिद्ध है और पट के लिए यह क्या हो गया, अन्यथा सिद्ध हो गया, और अन्यथा सिद्ध होने से यह जो है कारण नहीं बन सकता, इसीलिए यहाँ पर शब्द रखा गया अनन्यथा सिद्धश्च, ठीक है। यश्च कार्यात् पूर्वभावो नियतो अनन्यथा सिद्धश्च।
यस्य कार्यात् पूर्वभावो नियतो अनन्यथा सिद्धश्च। ठीक है, इसीलिए क्योंकि यदि हम अन्यथा सिद्ध शब्द नहीं रखेंगे तो पटरूप भी पट के प्रति कारण बन जाएगा और अतिव्याप्ति दोष हो जाएगा। तो इसीलिए कह रहे हैं पटरूप जननो उप उपक्षीणत्वात्, क्योंकि तंतुरूप जो है वह तो नियत भी है, पट की उत्पत्ति से पहले पूर्वभाव भी उसका है, लेकिन वह अन्यथा सिद्ध है। क्यों अन्यथा सिद्ध है वह पट के प्रति? क्योंकि वह पटरूप जनन, पट रूप की उत्पत्ति के कारण, उत्पत्ति के लिए वह अन्यथा सिद्ध हो चुका है, उसके लिए वह प्रयोग हो चुका है। पटम प्रत्यपि कारणत्वे कल्पना गौरव प्रसंगात, मतलब यदि हमने तंतु को पट का कारण निश्चित रूप से मान लिया, वह नियत भी है, पूर्वभाव भी है, अनन्यथा सिद्ध भी है, यदि हमने उसको कारण मान लिया है, फिर हम तंतु रूप को भी पट के प्रति कारण माने, मान लीजिए अनन्यथा सिद्ध शब्द को हम न रखें और तंतु रूप भी उससे कारण बन जाएगा पट के, पट के प्रति, तो यदि तंतु से ही पट की उत्पत्ति हो रही है और फिर हम तंतु रूप को भी पट का कारण मानेंगे तो वह जो है जरूरी, वो जो है कल्पना गौरव होगा। एक तो अतिव्याप्ति दोष होगा कि अलग दो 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 जगह विद्यमान हो रहा है कारण, दो दो जगह उसकी उपस्थिति हो रही है, और कल्पना गौरव प्रसंग, दो दो चीज़ों को कारण मानने से कल्पना गौरव ये एक दोष माना गया है लक्षणों में कि हम कह रहे हैं कि ऐसी चीज़ अगर इस चीज़ से यह चीज़ सिद्ध हो रही है तो दूसरी चीज़ को हम क्यों माने, बार बार अलग अलग चीज़ों की कल्पना गौरव, अलग अलग कल्पनाओं को करने का क्या फ़ायदा, ठीक है, अलग अलग चीज़ों को ज़बरदस्ती वहाँ पर लाने का क्या फ़ायदा। तो इसीलिए खाली वो चीज़ों को बढ़ाने वाली बात हो जाएगी, विस्तार करने वाली बात हो जाएगी, लेकिन उसमें कोई तर्क है नहीं किसी प्रकार का, कोई किसी प्रकार का कोई उसमें जो लॉजिक है नहीं, इसीलिए कह रहे हैं कि हम उसको कारण नहीं मानेंगे। इससे अच्छा तो हम वहाँ पर एक शब्द रख देंगे अन्यथा सिद्ध, तो उससे हमारे कारण का लक्षण बन जाएगा। तो क्या लक्षण बना? यस्य कार्यात् पूर्व भावो नियतो अनन्यथा सिद्धश्च। यहाँ से प्रश्न आ सकता है कि यदि नियत शब्द नहीं रखेंगे तो क्या हो जाएगा, अन्यथा सिद्ध शब्द न रखेंगे तो क्या हो जाएगा, ठीक है, पूर्व भाव तो है ही, नियत शब्द यदि हम नहीं रखेंगे इस लक्षण में तो वह गर्दभ आदि में भी चला जाएगा और अतिव्याप्ति दोष हो जाएगा। यदि हम इसको अन्यथा सिद्ध शब्द नहीं रखेंगे तो क्या होगा, तंतुरूप आदि में भी लक्षण जो है उपलक्षित होने लग जाएगा, तो अतिव्याप्ति दोष हो जाएगा। इसलिए इन शब्दों को भी कारण के लक्षण में रखा गया, ठीक है। तो ये सारा हम समझ गए हैं। तो कह रहे हैं इससे यह सिद्ध होता है। अब कारण का, कारण का लक्षण उन्होंने दिया कि इससे यह सिद्ध होता है कि अनन्यथा सिद्ध नियत पूर्व भावित्वम कारणत्वम, कि जो कार्य से पूर्व रूप, पूर्व भाव जिसका हो, ठीक है, कार्य की उत्पत्ति से पहले जो विद्यमान हो, नियत रूप से विद्यमान हो, निश्चित रूप से नियम पूर्वक अवश्यंभावी अनिवार्य रूप से विद्यमान हो और अनन्यथा सिद्ध हो, किसी और के लिए वह विद्यमान पहले न हो चुका हो, इसी कार्य के प्रति वह, ठीक है, नियत रूप से पूर्व भाव में विद्यमान हो, अनन्यथा सिद्ध हो, ठीक है, किसी और के द्वारा वह सिद्ध न हो चुका हो, ठीक है, तो वह जो है कारण कहलाएगा, वही कारणत्व है। और अनन्यथा सिद्ध नियत पश्चात भावितम, उसी अनन्यथा सिद्ध के नियम पूर्वक पहले रहने के तुरंत बाद जो चीज़ उत्पन्न होगी वह कार्य कहलाई जाएगी। इन इन तीनों चीज़ों से, इन तीनों चीज़ों के विद्यमान होने पर, कारण बन जाने पर जो चीज़ उत्पन्न होगी वह क्या कहलाएगी? कार्य कहलाएगी। ठीक है, चलिए।